जय हिंद दोस्त, मैं आपका दोस्त सर्वेश। आज इंडियन आर्मी के बारे में जो सोल्जर ट्रेडमैन, सोल्जर क्लर्क और सोल्जर जनरल ड्यूटी के लिए जो भर्ती होती है उसकी सैलरी क्या आपको कार्य करने पड़ते हैं और कैसे सैलरी होती है, सारी ए टू जेड डिटेल बताएँगे। इसके अलावा कि उसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होता है, उसका पेपर पैटर्न किस आधार पे आता है और जो आपको वहाँ पे कार्य करने पड़ते हैं, किस प्रकार के कार्य करने पड़ेंगे, ये सारी जानकारी देंगे। सबसे पहले ट्रेडमैन की बात कर लिया जाए दोस्त, तो जो ट्रेडमैन दो प्रकार की भर्ती होती है, एक दसवीं पास, एक आठवीं पास। तो आठ जो दसवीं पास होती है उसमें एक चेफ्स की होती है, यानी जो खाना बनाने वाले होते हैं उनके लिए होती है, उनका कार्य होता है, बहुत अच्छा कार्य होता है उनका। खाना बना के सभी जो वहाँ के जवान होते हैं सबको खिलाने होते हैं। उसके साथ साथ इनकी जो ट्रेनिंग होती है पूरी जनरल ड्यूटी वालों के साथ पूरी जनरल ड्यूटी की ट्रेनिंग होती है, फायरिंग सब कुछ, इनके नाम से भी हथियार इशू होते हैं, तो सारी चीज़ें होती हैं। वुड्स वर्कर यानी आपको कलाकारी आनी चाहिए, चाहे लकड़ी पे हो, दीवार पे हो, मतलब अच्छी एक पेंटिंग, एक अच्छी कलाकारी आनी चाहिए आपको, वो वुड्समैन में जा सकता है। और इसके अलावा अगर बात कर लिया जाए तो वाशरमैन का जो कार्य होता है, पानी के संबंधित कार्य होते हैं, जितने पानी के जो भी नल या किसी चीज़ के चीज़ें ख़राब होती हैं उसको सही करना होता है। ड्रेसर का काम होता है कि जो वहाँ के जो ड्रेस होते हैं उसको आपको क्लियर करना पड़ता है, प्रेस करके सारी चीज़ें। उसके बाद जितने जवान आते हैं उनके जो ड्रेस होते हैं उनको क्लीन करना होता है, प्रेस करना होता है। और टेलर मास्टर का जो कार्य होता है सिलाई करना। नॉर्मल अगर आपको सिलाई करना आता है और आप दसवीं पास हैं तो आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आपकी हाइट एक सत्तर सेंटीमीटर होना चाहिए। उसके बाद सपोर्ट ऑफिसर के लिए यानी आप ऑफिस में कार्य करते हैं, उसमें क्या होता है कि आपको कभी-कभी कंप्यूटर से संबंधित भी काम करने पड़ते हैं या किस कोई फाइल को काम करना पड़ता है। सबसे अधिक इसमें जो कार्य होता है आपको फाइल इधर से उधर बाबुओं के पास पहुंचाना, ले जाना, ले आने का कार्य यहाँ पे मिलता है। पेंटर का कार्य आप जानते हैं, पेंटिंग करना होता है। इसके अलावा जो सेना की गाड़ियाँ होती हैं साल में एक बार उनके पूरी पेंट होती हैं तो पूरा गाड़ियों को पेंट करना पड़ता है। उसके अलावा अन्य घरों का भी पेंट करना पड़ता है। तो ये सारी प्रक्रियाएँ पेंटर के लिए हो जाता है। तो इसके अलावा अगर आठवीं पास जो मैंने आपको बताया उसमें आपको जो स्टाफ अफसर होते हैं, जो अफसर होते हैं, उनके मेसों में कार्य करना पड़ता है। ब्रेंचों को साफ़ करना, खाना उनको सर्व करना, मतलब पूरा बहुत अच्छा तरीके से वहाँ पे अपना जो सभ्यता है उसको प्रकट करना, फोर्स की गरिमा को बनाए रखना, बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि आपको वहाँ करना पड़ता है। पे स्केल बहुत अच्छी हो जाती है, छब्बीस हज़ार पाँच सौ के आसपास से इसकी पे स्टार्ट होती है और पे इसका जो पे ग्रेड होता है पुलिस का, पुलिस बल का ही होता है, बावन सौ पे ग्रेड से स्टार्ट होता है। आपका यहाँ ट्रेवल अलाउंस भी मिलता है, जो लमसम ट्रेवल अलाउंस सिटी के आधार पर निर्भर करता है कि क्या आपको अलाउंस मिलेगा। तो उसके उसके बाद डीए आपका तय रहता है कि छः हज़ार पाँच सौ अट्ठाईस रुपये से स्टार्ट होता है। उसके बाद इसका पेमेंट वाशिंग और सब चीज़ का मिला के नब्बे रुपया वो भी मिलता है। यानी टोटल आपको जो सैलरी बन जाती है, टोटल तीस से बत्तीस हज़ार आपकी सैलरी बनती है स्टार्टिंग। और इसका जो सिलेबस होता है, जनरल नॉलेज के क्वेश्चन पूरे से जाते हैं, उसके बाद जनरल रीजनिंग, मैथ, ये सब मिला के टोटल जो हो जाते हैं आपके सौ नंबर के क्वेश्चन आते हैं। उसमें आपको केवल और बत्तीस नंबर प्राप्त करने होते हैं। यदि आपने बत्तीस नंबर प्राप्त कर लिया तो आप लमसम सफलता के करीब चले जाते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो आपको पेपर भी नहीं देना पड़ता है और डायरेक्ट आप इन पदों में भर्ती हो जाते हैं। तो इसमें बहुत सुनहरा अवसर है और आप इस भर्ती को देखना चाहते हैं तो भर्ती प्रक्रिया में ज़रूर सम्मिलित। वहीं यहाँ पे जनरल ड्यूटी वालों की बात कर लिया जाए तो आप जानते हैं जनरल ड्यूटी वालों को बहुत सारी कड़ी मशक्क़त करनी पड़ती है और उनको संतरी ड्यूटी से लेके बारह बारह घंटे तक की बीट ड्यूटियाँ करनी पड़ जाती हैं, क्योंकि वो चौबीस घंटे के लिए बधित होते हैं, चौबीस घंटे उनको कार्य करने का शपथ ग्रहण किए रहते हैं, तो इसलिए उनको कार्य करना ही करना होता है। तो ये फोर्स में सबसे अच्छा, अगर सबसे आसान नौकरी है तो ट्रेडमैन की है। उसके अलावा अगर आप अन्य किसी क्षेत्र में हैं तो बड़ी कठिन है। सैलरी लमसम दोनों की सामान्य होती हो जाती है जनरल ड्यूटी वालों की, और जो मेस कीपर या सिलाई करनी है, जो पेंटर है, सभी की एक समान हो जाती है। यानी ट्रेडमैन और जनरल ड्यूटी वालों की सैलरी समान हो जाती है। हाँ, बाबू की जो पद के लिए जो भर्ती होती है वो एक अलग प्रक्रिया होती है। क्लर्क का कार्य अलग होता है, कापी कलम का ही कार्य होता है। यदि आप कंप्यूटर में माहिर हैं, कापी कलम में माहिर हैं और आप इंग्लिश आपको अच्छी आती है तो आप क्लर्क पद में भर्ती देख सकते हैं। इसमें एक बासठ एक बासठ सेंटीमीटर हाइट माँगता है और जो बहुत सही होता है। और आप थोड़े इंग्लिश में अच्छे हैं तो आप इसमें बहुत आसानी से हो जाते हैं, क्योंकि जो इसका सब्जेक्ट होता है इसमें जनरल नॉलेज, मैथ, रीजनिंग, इसके अलावा इंग्लिश आती है जिसमें एप्लीकेशन और लेटर जैसे चीज़ें लिखनी पड़ती है। और एनसीसी सी सर्टिफिकेट है तो उसका भी बेनिफिट मिलता है। अगर आप स्पोर्ट्स प्लेयर हैं तो उसका भी अलग से बेनिफिट मिलता है। तो दोस्त ये सारी प्रक्रियाएँ हैं, आपको जो भी अच्छा लगे, या आप यदि आठवीं क्लास भी पास है तो भी आर्मी आपको मौका देता है आर्मी में भर्ती होने का। ऐसा नहीं है कि आप बहुत हाई एजुकेशन ही है तभी आप आर्मी में जा सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से, अपने पैटर्न के हिसाब से इस भर्ती प्रक्रिया को ज़रूर देखिए और सम्मिलित होइए तथा इस भर्ती प्रक्रिया में सफलता पाके अपने माँ बाप का अपना नाम रोशन करिए, अपना जीवन उन्नति बनाइए। मिलते हैं दोस्त नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।